हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे YouTube channel cook at home पर। और आज की रेसिपी है मसाला Cheese Omelette. दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि होटल और रेस्टोरेंट स्टाइल जो मसाला omelette बनता है वो कैसे बनता है और आप इसको अपने घर पर भी बहुत ही आसानी से बना सकते हो। दोस्तों अच्छे Omelette की एक पहचान होती है कि ये बाहर से बिल्कुल भी कलर नहीं होता, उस पर बिल्कुल वाइट होगा और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट और क्रीमी होता है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं बनाना और मैं बताऊंगा आपको कि किस तरह से आप इसको अपने घर पर भी बना सकते हो और एंजॉय कर सकते हो। तो दोस्तों मसाला omelette बनाने के लिए हमें जो सामान चाहिए हम उसको एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमने चार अंडे लिए हुए हैं, उसके साथ ही हमने कुछ वेजिटेबल चॉप कर लिए। यहाँ पे हमने प्याज लिया, इसको चॉप कर दिया है। इसके साथ ही हमने टमाटर, हरी मिर्च और हरा धनिया चॉप कर लिया है। साथ ही हमने चीज़ भी ग्रेट कर ली है। दोस्तों यहाँ पे हम चेडार चीज़ का यूज़ कर रहे हैं। अगर आपके पास चेडार चीज़ है तो आप उसको यूज़ कर सकते हो, नहीं तो आप प्रोसेस चीज़ भी इसमें यूज़ कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों अब शुरू करते हैं Omelette बनाना। तो Omelette बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे और उसमें हम अंडे को तोड़ेंगे। यहाँ पे हम दो अंडे यूज़ करेंगे एक Omelette के लिए। आप अपने हिसाब से दो या तीन अंडे का इसको आराम से बना सकते हो। नॉर्मली दो अंडे का ही Omelette बनता है। और दोस्तों उसके बाद हमने इसको अच्छी तरह से फेंटना है। दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ बहुत ज़रूरी है, अंडे को हम जितना ज़्यादा फेंटेंगे, जितनी अच्छी तरह से अंडा फेंटेगा, हमारा जो Omelette होगा उतना ही फ्लफी और सॉफ्ट बनेगा। अंडे को हम जितना ज़्यादा फेंटेंगे उनके अंदर उतनी ही हवा बैठती है और हमारा जो Omelette बनता है काफ़ी फ्लफी बनता है। तो दोस्तों अंडा हमने फेंट लिया है और अब हम एक पैन लेंगे और उसको हम मीडियम हीट पर रखेंगे। पैन को दोस्तों यहाँ पे ज़्यादा गर्म नहीं करना। अगर हम पैन को ज़्यादा गर्म कर देंगे तो जो अंडे हम इसमें डालेंगे वो पैन पर चिपक जाते हैं। तो हमने पैन को बिल्कुल मीडियम हीट पर रखना है और धीरे धीरे इसको गर्म करना है। जैसे पैन गर्म होगा उसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे और उसके बाद हमने जो सब्जियाँ इसमें डालनी है उनको एक एक करके हम डालते रहेंगे। हमने यहाँ पर सबसे पहले प्याज डाल दिया है, उसके बाद हम यहाँ पर हरी मिर्च और हरा धनिया डालेंगे और हल्का सा इनको मिक्स कर देंगे। दोस्तों यहाँ पे आप सब्जियाँ कोई भी यूज़ कर सकते हो जो आपको पसंद हो, आप उसके हिसाब से इसमें सब्जियाँ डाल सकते हो। और सब्जियों को हमने ज़्यादा नहीं पकाना दोस्तों, यहाँ पे इनको हल्का सा मिक्स कर देना है जिससे कि सब्जियाँ थोड़ी सी गर्म हो जाएँ। और उसके बाद हम इसमें टमाटर डाल देंगे। टमाटर लास्ट में डालना है दोस्तों, नहीं तो टमाटर पानी छोड़ता है और उसके कारण Omelette सही नहीं बनता है। उसके बाद दोस्तों हम Omelette में थोड़ा सीजनिंग डालेंगे। यहाँ पे हमने हल्का सा नमक डाल दिया है और साथ ही हमने कुटी हुई काली मिर्च डाल दी है। दोस्तों मिर्च आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा इसमें कर सकते हो। और उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे जो अंडे हमने बीट करके रखे थे, जो हमने अंडे फेंटे हुए थे उनको हमने इसमें डाल देना है और अंडे को सब्जियों के साथ हमने मिक्स कर देना है। यहाँ पर दोस्तों जैसे ही हम अंडा डालेंगे तो तुरंत हमने इसको मिक्स कर देना है। अगर हम थोड़ा भी देर करेंगे तो हम अंडे को जहाँ पर डालेंगे पैन में वो गर्म होने के कारण वहीं पर पक जाएगा और हमारी जो सब्जियाँ अच्छी तरह से मिक्स नहीं होंगी। तो जल्दी से हमने इनको मिक्स कर देना है। और मिक्स करने के बाद देख सकते हो दोस्तों आप, हमारी जो सब्जियाँ वो अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो गई है। और उसके बाद जैसे ही अंडा हमारे पकना शुरू होगा तो हमने अंडे को पकाते पकाते पैन को हल्का सा तिरछा करना है और जो ऊपर की साइड में जो बचा हुआ अंडे का घोल होता है उसको पैन के चारों तरफ लगा देना है, जिससे कि अंडा जल्दी पक जाए। उसके बाद दोस्तों हम इसमें यहाँ पर चीज़ का यूज़ कर रहे हैं, तो आप इस तरह से हल्के से बीच में चीज़ डालेंगे और उसके बाद इसको हम फोल्ड करना शुरू करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, आपने इस तरह से इसको एक साइड से फोल्ड करना शुरू करना है और अंडे पर ज़्यादा कलर नहीं आना चाहिए, अंडा ब्राउन नहीं होना चाहिए। अगर अंडा ब्राउन हो गया तो उसका जो प्रोटीन है तो वो जल जाता है। और इस तरह से दोस्तों हमने एक साइड से शुरू करके इसको फोल्ड कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, अंडा जो नीचे की साइड से पूरी तरह से पक गया है और उसके बाद हम इसको दूसरी साइड भी हल्का सा पलट देंगे और दूसरी साइड भी पका देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों, हमारा जो Omelette है वो दोनों साइड से पक गया है और Omelette पर बिल्कुल भी कलर नहीं आया है, ये बाहर से पूरी तरह से वाइट है। तो इसी तरह से दोस्तों एक अच्छे Omelette की पहचान है कि वो बाहर से बिल्कुल वाइट होना चाहिए और अंदर सॉफ्ट होना चाहिए। और इसके साथ ही हमने यहाँ पे चीज़ भी ऐड कर रखी है, तो अंदर से बिल्कुल क्रीमी हो गए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों, हमारा Omelette तैयार है और अब हम इसको तुरंत पैन से हटा देंगे, क्योंकि पैन गर्म होता है और अगर हम इसमें छोड़ देंगे अंडे को तो ये पकता रहेगा। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा Omelette तैयार है। तो आप भी इस तरह से इसको बना सकते हो। तो दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कैसी लगी रेसिपी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों इस तरह आप इसको अपने घर पर भी बहुत ही आसानी से बना सकते हो और एक बहुत ही कम समय में तैयार होने वाला नाश्ता बना सकते हो। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।